वेलकम टू अल अफ यू अन माई यूटूब चैनल आज कर जो हमारा सेशन है बैहाधारित होगा बुद्धी पर बुद्धी पैहधारित सारे परश्णों का आज हम आपके सामने एक संपूर्ण समावेश लेकर पस्तुत हुए हैं इस पैहधारित सारे परश्णों आपको आज मिल जाएंगे साथ ही मनो विज्ञानिक तित्थे जो बुद्धी पैहधारित थे व्यकतन भी आपको इस संख्ला में देखने को मिलेंगे हमारा मिर्मोटिव आपके लिए यही देता है कि हम आपको कम समय में अधिक से अधिक कंटेंट दे सके अन्य था हम आपको इसकी पूरी डिटेलिंग भी दे सकते हैं लेकिन हम आपको उतना ही कंटेंट देते हैं जितना कि आपके लिए बैतर हो और आप कम समय में अधिक से अधिक कंटेंट ले सके तो आज की सीरीज भी स्टार्ट करते हैं चलेंगे अपने प पर पहला परिशन आपके सामने दा रहे हम यह परिशन अल्रेडी एक्जाम में पूछे जा चुके हैं बीन बिन एक्जामों में तो काफी अच्छे लोग विलके कोश्चन आपको यहां देखने को मिलेंगें पर पहला परिशन है बुद्धी का पर्थम वाजिक सम्होईक पर बन्हें और दी है, इसका बिन सायमें प्रिक्शंड, तो ये चार ओप्शण है, आपको इसका एंसर, यानि हे इसका विकलप चूज पर राइट अन्सर चूज करना है, इसमें कौन सा होगा छार विकलपकर आपके सामने हैं, पुथिक का पर थम्हें बताते हैं, option number A, army alpha prediction, बुद्धी का पर्थम वाची सम्मुविक prediction है, कई बार पूछा जा चुका है exam में, चलेंगे next question पर, next question आपके सामने आ रहे हैं, गिलफोर्ड के बुद्धी संबंदी model में, कुल कोस्ट, यानि के खाने हैं, तो हमें बताने हैं, जो गिलफोर्ड ने बुद्धी संबंदी model बनाया था, उसमें कुल कितने खाने थे, यानि कोस्ट कितने थे, आपके option आपके सामने आ रहे हैं, first है 3, फिर है 60, फिर है next 80, और last है 120, यानि के 120, तो आप अपने विकलप का चैन करें, कि गिलफोर्ड के बुद्धी संबंदी model में कुल कितने खाने थे, विकलप का चैन करें लीजिए आप, तो इसका जो राइट अंसर होगा, व्या होगा, option number D 120 खाने थे, यानि कुल खाने थे, कोस्टों की संख्या 120 थी गिलफोर्ड के बुद्धी संबंदी model पे, गिलफोर्ड ने अपना बुद्धी प्रिक्षन दिया था, जिसका हम अन्य नाम आपके सामने लेकर पस्तूत होंगे next question में, next question पे चलेंगे, next question है हमारा, प्रोफेसर गिलफोर्ड के बुद्धी के त्री आयामी सिध्धानत का अन्य नाम बताना है, तो गिलफोर्ड ने जो बुद्धी देरा, उसका जो सिध्धान था वह त्री आयामी सिध्धान था, इसे हमें अन्य नाम से बताना है, इसके option आपके सामने रहे हैं, फर्स्ट है प्रतिदशी सिध्धानत, फिर है एक तफ्ट सिध्धानत, सी है त्री खंड सिध्धानत, और लास्ट है बुद्धी सरचन सिध्धानत, तो चार option आपके सामने हैं, आप अपना उत्तर के chain कर सकते हैं, चारों में एक अन्य नाम था, एक्जाम में आयवाय कोशन, चलेंगे नेक्स कोशन पर, नेक्स कोशन है, किसी युक्ति में व्यक्ति अबालक की स्वयम की रहे, अत्वा उसके दुआरा अपने विशे में कहे गए कथन, अधिक मात्तव रखते हैं, तो यह क्या है, हमें बताना है, चार उप्शन आपके सामने आ रहे हैं, फर्स्ट है, परक्षेपी युक्ति, B है, व्यक्ति निस्ट युक्ति, C है, वस्तु निस्ट युक्ति, और D है, कोई नहीं, तो आप अपने विकलप का चैन करें, राइट अंसर कोन सा होगा इसमें से, आप अपने अंसर का चैन करके, कॉमेंट शेक्शन में जूरू बताएं, इसका राइट अंसर है, हमारा, ऑप्शन नमबर, B, व्यक्ति निस्ट युक्ति, आशा करते हैं, आपने भी इसी विकलप को चुल्स करा होगा, इस इसका परवर्तक पूछा है, तो उप्शन है, फर्स्ट, मेरिल, फिर है गिलफोर्ड, C है थ्रोस्टन, और D है स्केनल, तो जो त्रिया में सिध्धान्त के परवर्तक थे, वैथे, उप्शन नमबर, B, गिलफोर्ड, आपने भी शायद इसी अंसर का चूस किया होगा, चले बुद्धी का पदानुकार्मिक सिध्धान्त था, उसके प्रतिपादा कौन थे, उप्शन आ रहा है आपके सामने, फिर है मेरिल, फिर है कोलर, और D है ब्रेट एवम बैनन, तो आप अपने विकलफ का चैन करें, इसका राइट अंसर क्या होगा, जो परशन है, उप्शन नम्र डी, ब्रेट एम बेनन, ने बुद्धी के पदानुकार्मिक सिध्धान्त का पदान था, काफी बार पूछा जा चुक है, बुद्धी पर अधारित, नेक्स कोशन है, प्रती दर्श सिध्धान्त सैंप्लिंग, ठ्योरी के प्रावर्तक थे, तो मैं बताना है, प्रती आप अपने विकल्प का चेन करें राइट अंसर क्या होगा इसका राइट अंसर होगा option number B Thompson Thompson नहीं प्रतिदस सी सिध्धान्थ दिया था प्रतिदस का सिध्धान्थ Sampling Theory के सिध्धान्थ के प्रवर्तित हैं Thompson नेक्स कोशन पर चलेंगे नेक्स कोशन हमारा बुद्धी बुद्धी के बारे में यह तीन चार स्टेट्मेंट है हमारी हमें बताने हैं इसमें से कौन सी राइट होगी ठीक है फर्स्त है हमारा प्रेवन के साथ अनुकुलन एवन सम समधान की योगत है तो हमें बताना है बुद्धी में कौन-कौन से विकल्प है इन चारों में से जो जस्टिफाई करते हैं आपके option आपके सामने है first है फिर second है फिर third है और fourth है तो बताइए कौन सा सही होगा इसके लिए तो जैसे कि आपको परशन में दिख रहा है फर्स् होंगे इसका आईटन स entering होगा हमारा option number b 123-4 चारुवी कत्तन सकते हैं इसके लिए next question पर चलेंगे next question है हमारा बुद्धी के समु-कारकतफ सिधान् движ streaming के परःवर्वरतक कौन थे तो बुद्धी के समु-कारकतफ सिधान्द के हमें पतिपादग बताने अपके पहला है तौ तो बताइए आप अपने विकलुक का चेन करें इसका राइट असर क्या होगा इसका राइट असर होगा हमारा option number B throston बुद्धि के स्वमु करक्त सिध्धान के परवर्तक थे थे थॉम थ्रस्टन चलेंगे next question पर next question है हमारा जालोटा ने परिक्षन दिया तो हमें बताना है जालोटा ने परिक्षन दिया था first है रूची परिक्षन, B है स्वमुईक बुद्धी परिक्षन, C है व्यक्तित परिक्षन और D है योगिता परिक्षन तो बताइए इसका राइट अंसर आप हमारे सामुईक बुद्धी परिक्षन जालोटा द्वारा किया गया था ठीक है चलेंगे next question पर next question हमारा किसी मनुविज्यानिक ने बिन साइमन के परिक्षन स्केल को स्टेंट फॉर्ड बिन स्केल में रुपानतित किया तो मैं बताना है किसने रुपानतित किया था इस्टेंट फॉर्ड बिन स्केल में परस्ट है टर्मन फिर भी है विलियम स्टन सी है दोनों और लास्ट है कोई नी तो आप अपने विकलप पर चैन करें राइटन से बताएं क्या होगा इसका चूज कर लिए आप अपना विकलप इसका राइटन से रोगा हमारा अप्शन नमबर ए टर्मन तो टर्मन नहीं क्या था इस्टेंट फॉर्ड बिन स्केल को रुपांतित चलेंगे ने एक स्क्षिन पर नेक्स क्षिन है हमारा निमलिकित कद्नों में से कौन निश्पादन प्रिक्षन का सही वरनन करता है तो हमें बताने हैं निश्पादन प् चैन करें राइट अंसर बताएं हमारे comment section में तो इसका राइट अंसर होगा हमारा option number C इसमें भाषा का परियोग नीत नहीं होता शायद आपने भी इसी अंसर का चैन क्या होगा चलेंगे next question पर next question हमारा जब एक समय में एक से अधी व्यक्तियों की परिक्षा ली जाए तो उसे क्या कहते है option आपके सामने रहे फर्स्ट है व्यक्तिगत बुद्धी परिक्षन, B है सामुईक बुद्धी परिक्षन, C है शाक्षातकर, D है उप्युक्त में से कोई नहीं तो बताइए इसका क्या राइट अंसर होगा आप अपने विकल्ग पर चेहन करें इसका राइट अंसर होगा व्य होगा option नमबर B सामुईक बुद्धी परिक्षन तो काफी सारे व्यक्तियों का जब एक साथ हम परिक्षन लेते हैं तो उसे सामुईक कहते हैं सामुईक बुद्धी मान होती हैं C है बुद्धी का लिंग के साथ कोई संब्ध नहीं है और D है सामुईक लड़के लड़कियों से अधिक बुद्धी मान होते हैं तो आप अपने अंसर का चेहन करें राइट अंसर बताएं तो इसका राइट अंसर होगा option number C बुद्धी का लिंग क साथ कोई संबंद नहीं हैं चलते हैं न्यक्त कोशन पर लिए एक बच्चे की मान सिक उम्मर पांच वर्ष है और वास्तिक उमर चार वर्ष है तो बच्छी की बुद्धी लिप्दी कितनी होगी तो में बुद्धी लिप्दी का सूतर पताय में उस पर अधारित हम इसका निकालेंगे, first है 125, फिर है 80, c है 120, फिर है 100, तो आपको उसको फार्मूला पता होगा, बुद्धि लिब्धि का सुथ निकालने का, मानसी कायू अपोन वास्तिफ कायू into 100, तो इस फार्मूले को लगा के हम इसकांसर निकाल सकते हैं, ठीक है, मानसी कायू अपोन वास्तिफ का यू इंटू हंडड़ तो इसका जो राइट अंसर होगा वह ओप्शन नमर ए 125 चलेंगे एक्सोशन पर नेक्सोशन हमारे आ गया रहा है बच्चे की बुद्धी लिब्धी 90 से 110 के माद्धे में तो वह हैं परस्ट है समान्य बुद्धी फिर है परकर बुद्धी तो आप अपने ऊपने चैन करें बताइए इसका राइट अंसर का वहा है इसका यूद्धी लिब्धी को क्या गयते हैं हमें बताने है जीरो से लेके 25 बुद्धी लिब्धी वाले परक परक को क्या कहेंगे फिर्स है मूर्क बालग फिर है है जड़ बालक सी है पिछड़े बालक और लास्ट है मन बुद्धी बालक तो बताइए आप इसका अंसर क्या होगा इसका राइट अंसर होगा option number B जड़ बालक 0 से लेकर 25 तक बुद्धी बालक को बुद्धी बालक को जड़ बालक कहते हैं कापी बाल पुछा गया है कोशन भी तो यहाँ पर हमारी सीडी समापत होती है आश्र करते हैं आपको अच्छे लगए होगी इस पर अधारित और भी काफ़ाए पर्शन बनते हैं आज के लिए इतना ही नेक्ट सीरीस में इस पर अधारित अन्यव परशन हम आपके सामने लेक पस्तु दोगे उम्मिद करते हैं आपको अच्छी लगी है तो लाइक करें शेयर करें